Eufy X9 Pro आज आ गया है अपने पास। वर्ल्ड का first active power booster cleaner bot है ये। इसके अंदर आपको मॉप एंड वैक्यूम दोनों मिल रहे हैं। बहुत ही कमाल का ये डिवाइस होने वाला है। तो सारी चीजें यहाँ पे चेक करते हैं, बट उससे पहले कर लेते हैं अनबॉक्सिंग और आपको दिखाता हूँ बॉक्स में आपको क्या क्या मिल जाता है। बॉक्स में सबसे पहले आपको मिल जाएगा main unit, cleaning brush, power cord, और पावर कॉर्ड जो है यूएस का प्लग मिल रहा है क्योंकि मैं यूएस में हूँ, और उसके साथ ही यूके वाला plug, quick start guide, product manual, extra filter, और एंड में हमारे पास है ऑटो क्लीन स्टेशन। और यहाँ पे जो अपना मेन यूनिट है इसको अगर आप ऑन ऑफ करना चाहते हो तो ऊपर बटन्स मिल रहे हैं। उसके अलावा अगर इसको हम ओपन करते हैं, यहाँ पे जितना भी वैक्यूम से डस्ट वगैरह कलेक्ट होगी इस बॉक्स के अंदर जाएगी। नीचे यहाँ पे आपको फिल्टर मिल रहा है, इसको भी आप क्लीन कर सकते हो टाइम टू टाइम, और एक एक्स्ट्रा फिल्टर आपको बॉक्स के अंदर ही मिल रहा है। ये पहली बार मैं देख रहा हूँ, एक अच्छा टच है। ये वाला जो अपना बटन है, यहाँ से आप स्पॉट क्लीनिंग जो है वो स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हो, और ये जो मिडल में बटन है यहाँ से आप क्लीनिंग को स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हो। और अगर हम इस होम बटन को दबाते हैं तो यहाँ से आपका रोबो वैक जो है वो ऑटो क्लीन स्टेशन के अंदर चले जाता है। बॉटम की बात करूं तो बॉटम में ये दो चीजें जो आपको दिख रही हैं, ये है कारपेट डिटेक्शन के लिए। जैसे ही ये एक हार्डवुड फ्लोर से कारपेट को डिटेक्ट करेंगी, ऑटोमेटिकली आपका जो रोबो वैक है वो ट्वेल्व एम एम ऊपर तक जा सकता है। ऑटो लिफ्ट यहाँ पे मिलती है। तो ये सारी चीजें जो हैं ये डिटेक्ट करने के लिए हैं आपके कारपेट को। उसके अलावा यहाँ पे आपका ब्रश मिल रहा है, रोलिंग ब्रश है जो कि वैक्यूम के काम आएगा, और बॉटम में ही आपको दो रोलिंग मॉप्स मिल रहे हैं जो कि आपको पोछा लगाने के काम आएंगे। और एआई सब जगह आ गया है, फ्रंट में आपको काफी सारे सेंसर्स दिख रहे हैं। तो ये वाला जो रोबो वैक है यूज करता है एआई नेविगेशन को। जो भी ऑब्स्टेकल्स वगैरह इसको दिखते हैं, कोई भी वायर है, कोई भी चीज पड़ी है क्लीनिंग के रास्ते में, उसको ये ऑटोमेटिकली अवॉइड कर देता है। सेंसर्स यहाँ पे काफी सारे आपको दिख रहे हैं। और मेन यूनिट के बाद बात करते हैं ऑटो क्लीन स्टेशन की। और ये है ऑटो क्लीन स्टेशन। यहाँ पे नीचे आपका रोबो वैक जो है वो लग जाता है इस जगह पे। इसको यूज करना बहुत ही ज्यादा इजी है, आपको बस प्लग कर देना है। और उसके बाद ये जो जगह है यहाँ पे आपको दो टैंक्स मिल रहे हैं, एक डर्टी वाटर का है, एक क्लीन वाटर का है। ये जो क्लीन वाटर है आपको फिल कर देना है और इसी को यूज करेगा क्लीनिंग करने के लिए। और इस साइड पे है आपका डर्टी वाटर टैंक, ये आपको पता ही है जो भी पोछे का गंदा होगा वो इधर आ जाएगा। और इसको आप इस तरीके से निकाल के फिल कर सकते हो और इसको कर सकते हो एम्प्टी, एंड दैट्स इट. अब स्टार्ट करते हैं क्लीनिंग। अब अगर सफाई वाले पार्ट की मैं बात करूं तो यहाँ पे सिर्फ मॉपिंग ही आपको नहीं मिलती है, उसके साथ ही वैक्यूम भी मिलता है। आपको यहाँ पे सेटिंग्स मिल जाती है मोबाइल के अंदर, जहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हो कि आप सिर्फ वैक्यूम करना चाहते हो, सिर्फ मॉप करना चाहते हो, या दोनों को एक साथ ही करना चाहते हो, और कितना गीला आप रखना चाहते हो अपने मॉप को, कितनी सक्शन पावर आप रखना चाहते हो वैक्यूम की, वो सारी चीजें यहाँ पे आप सेट कर सकते हो ऐप के अंदर से ही। अब अगर इसके यूसेज की मैं बात करूं तो जो ऑटो क्लीन स्टेशन है इसके अंदर आपका जो रोबो वैक है वो रहता है, आपको बस एक बटन दबाना है और जो आपकी क्लीनिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। और हर क्लीनिंग से पहले अगर ये मॉप कर रहा है तो पहले जो यहाँ पे फ्रिक्शन पैड्स रहते हैं नीचे, इस जगह से लिक्विड आता है और आपके जो दोनों मॉप्स हैं उनको पूरा वेट कर देता है ताकि मॉपिंग के लिए तैयार हो जाए। और
Finished washing mops.
एक चीज जो आप सबने नोटिस करी होगी, कई बार फ्लोर के ऊपर बहुत जिद्दी दाग होते हैं जो हमें हाथ से घसने पड़ते हैं, वो पोछे से भी नहीं निकलते। तो उन सारी चीजों का इलाज इस एक वैक्यूम के अंदर आपको मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको पेंटागन शेप में ड्यूअल मॉप पैड्स मिल जाते हैं जो कि ओवरलैप करते हैं, तो कोई भी जगह यहाँ पे बचती नहीं है। और अगर यहाँ पे कोई भी चीज आप इसके से उठा रहे हो, जैसे अभी आप देख रहे हो दूध के साथ में इसको कर रहे हो या केचप के साथ, तो यहाँ पे ये दोबारा से मुड़ के आता है और उस जगह को साफ कर देता है। और जो मॉप पैड्स हैं स्पिन करते हैं 180 आरपीएम के ऊपर, यानी कि 3 टाइम्स पर सेकेंड। तो काफी ज्यादा बढ़िया आपको यहाँ पे क्लीनिंग मिलती है, क्योंकि मोटराइज है ये मॉप पैड्स जो है, तो स्पीड की आपको कोई भी कमी नहीं है, स्पिनिंग स्पीड जो है वो काफी अच्छी है। और मॉप पैड्स जो है ये 1 केजी तक का डाउनवर्ड फोर्स लगाते हैं। जिद्दी से जिद्दी मार्क हो, स्टेन हो फ्लोर के ऊपर, उसको ये अपने आप निकाल देता है। आपको कोई भी स्क्रबिंग करने की जरूरत नहीं है, आपके बिहाफ पे X9 Pro सारी चीजें कर देगा। और जैसे हम लोग रेगुलर करते हैं मॉपिंग के टाइम पे कि हम लोग पहले पोछे को गीला करते हैं, फिर मारते हैं, फिर से बाल्टी के अंदर जाते हैं, उसी तरीके से सेम वे में जो अपना X9 Pro है पहले पोछा लगाता है थोड़े एरिया में, उसके बाद ये दोबारा से अपने बेस स्टेशन पे जाता है मॉप्स को क्लीन करने के लिए। पहले क्लीनिंग होती है, उसके बाद वेट होता है, उसके बाद X9 Pro अपने आप जहां पे इसने स्टॉप किया होता है वहीं से स्टार्ट करना शुरू कर देता है पूरी क्लीनिंग को, मॉपिंग एंड वैक्यूम दोनों साइड बाय साइड। तो हर बार जब भी अपने बेस स्टेशन के अंदर जाता है पहले क्लीनिंग होती है मॉप पैड्स की, ताकि कोई भी गंदगी ना रहे, और जितना भी गंदा पानी होता है वो जो टैंक है 4.1 लीटर्स का डर्टी वाला, उसके अंदर पानी चला जाता है। और मॉप के साथ साथ ही वैक्यूम भी होता है, जैसे मैंने आपको बताया था। तो फ्रंट में आपको यहाँ पे एक रोलिंग ब्रश मिलता है जो कि सारी गंदगी को उठाता रहता है। इस जगह से आपका जितना भी ट्रैश है, जो भी गंदगी उठा रहा है आपका वैक्यूम, वो जाती है इस बॉक्स के अंदर। इस बॉक्स को निकालना भी बहुत ही ईजी है, आपको बस कवर को हटाना है, इसको निकाल लेना है, प्रेस साइड पे लिखा हुआ है इसको दबाकर बॉक्स को खोल लेना और ट्रैश कैन में अपना फेंक देना सारी चीजें, और उसके बाद दोबारा से लगा देना। यहाँ पे मॉपिंग ही नहीं, वैक्यूम की भी अगर बात करूँ तो 5500 पीए का सक्शन पावर यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो कोई भी चीज हो, जैसी भी गंदगी हो, पोछे की बात हो, वैक्यूम की बात हो, दोनों चीजें परफेक्ट करता है X9 Pro। और यहाँ पे मेरे पास कारपेट नहीं है, वरना मैं आपको चीज दिखा देता, बट यहाँ पे अगर आपके पास दो फ्लोर्स है, जैसे मेरा हार्डवुड फ्लोर है, बट अगर आपके पास कई जगह पे हार्डवुड है, कहीं पे आपके पास है कारपेट, तो वहां पे 12 मिलीमीटर तक, जो कि इंडस्ट्री का बेस्ट है, रेस कर देता है ये मॉप पैड्स को, ताकि आपके कारपेट के ऊपर मॉप्स को यूज ना करे। और जो एक रेगुलर एवरेज रहता है कारपेट्स का, 10 मिलीमीटर तक के ही हेयर्स रहते हैं कारपेट में, तो उससे भी काफी ज्यादा ऊपर तक ये मॉप पैड्स को उठा देता है, ताकि सिर्फ वैक्यूम करे और वहां पे मॉप्स को यूज ना करे। और जैसे ही ये हार्डवुड फ्लोर पे आएगा, अपने आप जो मॉप्स है नीचे आ जाते हैं और क्लीनिंग करने लग जाते हैं। तो ये एक बहुत ही इनोवेटिव चीज मुझे लगी। और 5500 का सक्शन पावर मिल रहा है, तो कारपेट हो हार्डवुड हो, कहीं पे भी गंदगी नहीं बचने वाली। और यहाँ पे जैसे मैंने कहा 4.1 लीटर का टैंक भी मिलता है, डर्टी वाटर के लिए भी, क्लीन के लिए भी। तो एक फिल्म में आपका काफी लंबा टाइम निकाल देगा ये वाला टैंक। और पूरी क्लीनिंग के बाद जैसे ही ये ऑटो क्लीन स्टेशन के अंदर जाता है, सबसे पहले इसके जो मॉप्स रहते हैं उसको क्लीन करता है फ्रिक्शन पैड्स पे रब कर, उसके बाद यहाँ पे इनको ड्राई किया जाता है 40 डिग्री सेल्सियस की हीट के साथ, ताकि यहाँ पे कोई भी बैक्टीरिया ना हो, ना ही कोई गंदी स्मेल यहाँ पे आएगी आपके मॉप्स के अंदर से। यहाँ पे आपको मैनुअल कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं, अगर आप चाहते हो कि आप कंट्रोल करोगे कहाँ कहाँ पे वैक्यूम करना है, कहाँ पे मॉप करना है, तो बहुत ही तगड़ा, जैसे गेम्स में हमें एक जॉयस्टिक मिलते हैं उसी तरीके के मोबाइल फोन में आपको ऐप के अंदर ही मैनुअल कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और X9 Pro के अंदर एक बहुत ही अच्छी चीज जो मुझे लगती है और आई थिंक सबको पसंद आएगी, जो लोग जॉब्स करते हैं उनके लिए तो बहुत ही मजेदार चीज होने वाली है कि आप स्केड्यूल कर सकते हो टाइम की इस टाइम पे क्लीनिंग जो है ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाए। और मान लीजिए जैसे आप काम पे हो, आप चाहते हो कि जब आप घर से निकल रहे हो उसके बाद क्लीनिंग स्टार्ट हो, जब तक आप घर आओ वापस शाम को पूरा घर आपको साफ मिले। इसके अलावा यहाँ पे रात के टाइम में भी, अंधेरे में भी अगर आप इसको यूज करना चाहते हो तो ये कर सकता है। और अगर आप ये मैप भी देखोगे मेरे घर का, तो जहाँ पे केबल्स है, जहाँ पे टेबल है, सारी चीजें इसने मेंशन की हुई हैं। तो जितने भी ऑब्स्टेकल्स वगैरह हैं, कोई भी केबल है, केबल में फंसता नहीं है, कोई शूज पड़े हैं, कोई ग्लास पड़ा है कहीं पे, तो उसको साइड से निकल जाता है। आपकी जो चीजें हैं वो बिल्कुल बची रहेंगी, ऐसा नहीं होगा कि वैक्यूम उसमें बजेगा और चीज टूट जाएगी। और X9 Pro ऐसा कर पाता है क्योंकि X9 Pro यहाँ पे यूज करता है iPad लेजर नेविगेशन सिस्टम, जहां पे आपको 3D time of flight sensors मिल जाते हैं और उसके साथ ही एक एक्यूरेट AI कैमरा सिस्टम जिसको कहते हैं AIC, जो कि रियल टाइम में सारे ऑब्स्टेकल्स को पहचान लेता है और उनके सामने से निकल जाता है उनको अवॉइड करते हुए। और जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, यहाँ पे काफी सारे सेंसर्स इसके बॉटम में मिल जाते हैं जो कि ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेते हैं कारपेट को, और जब इसको सक्शन पावर बढ़ानी हो वो सारी चीजों को ऑटोमेटिकली आपका जो रोबोवैक है डिटेक्ट कर लेता है और अपने हिसाब से सफाई करता है। तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा लोड लेने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे आपको स्पीकर्स भी मिल जाते हैं, तो अगर मान लीजिए कोई चीज है, अगर इसकी बैटरी खत्म होने वाली है, स्टार्ट कर रहा है क्लीनिंग, तो सारी चीजों का आपको प्रॉम्प्ट मिलता रहता है। और आप X9 Pro को यूज कर सकते हो अलेक्सा एंड गूगल असिस्टेंट के साथ भी। और एक बहुत ही यूनिक फीचर जो मुझे लगा कि इसके अंदर आपको चाइल्ड लॉक भी मिल जाता है, तो आपके घर में अगर छोटे बच्चे हैं, आप, आप नहीं चाहोगे कि आपके बच्चे इसके साथ खेलें, तो आप चाइल्ड लॉक लगा सकते हो। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया, क्योंकि सक्शन की बात करूं, मॉपिंग की बात करूं, सारी चीजें यूनिक है। इंडस्ट्री लीडिंग यहाँ पे 12 मिलीमीटर का जो मॉप रेजिंग वाला फीचर है वो भी यूनिक है। 1 केजी का डाउनलोड फोर्स लगता है। मैं खुद देख रहा हूँ इसको जितने दिनों से मैं यूज कर रहा हूँ, और उससे भी ज्यादा इंप्रेसिव मुझे लगा जो इसके अंदर एआई नेविगेशन वाला सिस्टम है, जहाँ पे सारी चीजों को ये डिटेक्ट कर लेता है और आपको मैप के अंदर दिखता रहता है। और इसके बाद अगर ऐप की बात करूं, कुछ इस तरीके का लगता है ऐप का लेआउट। यहाँ पे आप देख रहे हो फुल्ली चार्ज शो कर रहा है, और इसके अंदर बॉटम में आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। प्ले का, प्ले पे क्लिक करूंगा तो क्लीनिंग स्टार्ट हो जाएगी। रूम सेलेक्ट कर सकता हूं कि कौन से रूम की क्लीनिंग करनी है। मोड के अंदर जाते हैं, यहां से आप सेलेक्ट कर सकते हो कि वैक्यूम एंड मॉप चाहते हो, सिर्फ मॉप चाहिए या सिर्फ वैक्यूम चाहिए, आपकी मर्जी। जैसे मैं पहले आपको बता रहा था, सक्शन स्पीड्स आप सेलेक्ट कर सकते हो, वाटर लेवल आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे चार्जिंग ऊपर आपको दिख रहा है कि 100% है। और ये जो अपना मैप है, मैप में अगर मैं आपको जूम इन करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि जहां पे केबल है वहां पे केबल शो कर रहा है। एक जगह पे ये जो आपको बेस में दिख रहा है दो स्पीकर स्टैंड्स दिखा रहा है, उसके बाद फिर से केबल है, इस जगह पे बेस स्टेशन है, बीच में जो व्हाइट कॉर्नर है यहाँ पे मेरा टेबल पड़ा हुआ है। तो सारी चीजों के प्रॉपर मैप कर देता है। इसके अलावा मैनुअल कंट्रोल जो मैं आपको दिखा रहा था, मैनुअल कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जाते हैं, जिससे बेसिकली एक वीडियो गेम की तरह आप अपने वैक्यूम को कंट्रोल कर सकते हो।
और ये है ऐप इनकी बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी इंटरफेस है इस ऐप का। ओवरऑल एक बहुत ही अच्छा वैक्यूम है जो आपकी हेल्प करेगा वैक्यूम करने में भी और मॉपिंग में भी। और X9 Pro का प्राइस है 899 यूएस डॉलर्स, बट अगर आप अभी वेबसाइट के ऊपर देख रहे होगे तो हंड्रेड डॉलर्स का कूपन यहाँ पे मिल रहा है। और क्योंकि अभी ब्लैक फ्राइडे आ रहा है तो कुछ और डील्स भी आप इसके ऊपर एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेना चाहते हो X9 Pro तो डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है उसके ऊपर आप क्लिक कर कर अभी ले सकते हो अपने लिए यूफाई का X9 Pro। अगर आप मेरी रिकमेंडेशन की बात करोगे तो थम्स अप है मेरी तरफ से, फाइव स्टार मैं इसको देता हूँ। सारी चीजें जो एक रोबो वैक को करनी चाहिए वो ये करता है और ऑटो क्लीन स्टेशन ने और भी ज्यादा बढ़िया एक्सपीरियंस बना दिया है। तो ये थी मेरी वीडियो यूफाई के X9 Pro के ऊपर। अब आप बताओ कैसी लगी वीडियो, कैसा लगा ये वाला प्रोडक्ट? मुझे रहेगा आपके कमेंट्स का इंतजार। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नहीं हो तो कर दो सब्सक्राइब। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।